हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Ctet या फिर स्टेट Tet में जो बाल विकास के क्वेश्चन पूछे जाते हैं उस क्वेश्चन के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। टोटल क्वेश्चन इसमें जो है तीस क्वेश्चन है और यदि आप इसी प्रकार के और भी क्वेश्चन को देखना चाहते हैं तो हमारे प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और इसी प्रकार के यदि भविष्य में और भी वीडियो और से अपडेट रहना चाहते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, वह अवस्था जब बच्चा तार्किक रूप से वस्तुओं व घटनाओं के विषय में चिंतन प्रारंभ करता है कौन सा है? औपचारिक संक्रियण अवस्था, पूर्व संक्रियण अवस्था, संवेदी प्रेरक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। तो इसका सही आंसर होगा मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। मन का मानचित्रण संबंधित है साहसिक कार्य की क्रिया योजना से, बोध बढ़ाने की तकनीक से। मन का मानचित्रण संबंधित है साहसिक कार्यों की क्रिया योजना से, बोध बढ़ाने की तकनीक से, मन की क्रियाशीलता पर अनुसंधान से, मन का चित्र बनाने से। तो इसका सही आंसर होगा मन की क्रियाशीलता पर अनुसंधान से। अगला प्रश्न है, विशेष रूप से प्राथमिक स्तर पर विद्यार्थियों की सीखने संबंधी समस्याओं को संबोधित करने का सबसे बेहतर तरीका है महंगी और चमकदार आवश्यक सामग्री का प्रयोग करना, सरल और रोचक पाठ्य पुस्तकों का प्रयोग करना, कहानी कथन पद्धति का प्रयोग करना, अक्षमता के अनुरूप विभिन्न शिक्षण पद्धतियों का प्रयोग करना। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा डी नंबर, यानी अक्षमता के अनुरूप विभिन्न शिक्षण पद्धतियों का प्रयोग करना। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा बच्चे की सामाजिक मनोवैज्ञानिक आवश्यकताओं के साथ संबद्ध नहीं है? संवेगात्मक सुरक्षा की आवश्यकता, शरीर से अपशिष्ट पदार्थों का नियमित रूप से बाहर निकालना, सानिध्य की आवश्यकता, सामाजिक अनुमोदन अथवा सराहना की आवश्यकता। तो इसका सही आंसर होगा शरीर से अपशिष्ट पदार्थों का नियमित रूप से बाहर निकालना। वह कौन सा कथन है जो बच्चे की संज्ञानात्मक विकास को सबसे बेहतर तरीके से परिभाषित किया जा सकता है? विद्यालय एवं कक्षा पर्यावरण, खेल का मैदान, सभागार, घर। तो इसका सही आंसर होगा विद्यालय एवं कक्षा पर्यावरण।
बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ का सृजन करते हैं, इसका श्रेय किसको जाता है? पेवलोव को, पियाजे को, स्किनर को, इनमें से कोई नहीं। तो इसका उत्तर होगा पियाजे। शिक्षा के क्षेत्र में पाठ्यचर्या शब्दावली किस की ओर से संकेत करती है? किसकी ओर संकेत करती है? तो विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम जिसमें विद्यार्थी प्रतिदिन अनुभव प्राप्त करते हैं। मूल्यांकन प्रक्रिया, शिक्षण पद्धति एवं पढ़ाई जाने वाली विषय वस्तु, कक्षा में प्रयुक्त की जाने वाली पाठ्य सामग्री। तो इसका सही आंसर होगा विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम जिसमें प्रतिदिन अनुभव प्राप्त करते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में किसने कहा कि शिशु अपने एवं अपने संसार के बारे में अधिकांश बातें खेल के माध्यम से सीखता है? क्रो एवं क्रो, जॉन डीवी, गेसल, स्ट्रेंग। तो इसका जो सही आंसर होगा स्ट्रेंग। अगला क्वेश्चन है, विकास कभी न समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, यह विचार किससे संबंधित है? निरंतरता का सिद्धांत, अंतः संबंधन का सिद्धांत, अंतःक्रिया का सिद्धांत, एकीकरण का सिद्धांत। तो ये है निरंतरता का सिद्धांत। निम्नलिखित में से किस अवस्था में बच्चे अपने समन्वयक समूह के सक्रिय सदस्य हो जाते हैं? प्रौढ़ावस्था में, किशोरावस्था में, बाल्यावस्था में, पूर्व बाल्यावस्था में। तो इसका सही आंसर होगा किशोरावस्था में। बच्चे के बौद्धिक विकास की चार विशिष्ट अवस्थाओं की पहचान की गई एरिक्सन द्वारा, पियाजे द्वारा, स्किनर द्वारा, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा पियाजे द्वारा। वह स्तर जिसमें बच्चा किसी वस्तु एवं घटना के बारे में तार्किक रूप से सोचना शुरू करता है कहा जाता है। संवेदन प्रणोद अवस्था, मूर्त क्रियात्मक अवस्था, पूर्व क्रियात्मक अवस्था, औपचारिक क्रियात्मक अवस्था। तो इसका सही आंसर होगा मूर्त क्रियात्मक अवस्था। विद्यार्थियों को विद्यालय में खेलना क्यों उचित है? यह शिक्षक के लिए काम आसान करेगा, यह सहयोग एवं शारीरिक संतुलन का विकास करेगा, यह समय बिताने में सहायक होगा, यह उन्हें शारीरिक रूप से सशक्त बनाएगा। तो इसका सही आंसर है यह सहयोग एवं शारीरिक संतुलन का विकास करेगा। परिवार एक साधन है अनौपचारिक शिक्षा का, दूरस्थ शिक्षा का, गैर औपचारिक शिक्षा का, औपचारिक शिक्षा का। तो ये जो है अनौपचारिक शिक्षा का जो है एक साधन है।
एक शिक्षक विद्यार्थियों में सामाजिक मूल्यों को विकसित कर सकता है, महान व्यक्तियों के बारे में बोलकर, उन्हें अच्छी कहानियां सुनाकर, आदर्श रूप से बर्ताव कर, अनुशासन की भूमि अनुभूति को विकसित कर। तो इसका सही आंसर होगा आदर्श रूप से बर्ताव कर। एक शिक्षक के लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या है? कक्षा में अनुशासन बनाए रखना, एक सुवक्ता होना, विद्यार्थियों की कठिनाइयों को दूर करना, कक्षा में समय समयानुवर्ती होना। तो इसका सही आंसर होगा विद्यार्थियों की कठिनाइयों को दूर करना। बचपन का सांप्रतिक दृष्टिकोण की मान्यता है बहुत तरीके से बच्चे प्राप्त वयस्कों के बराबर होते हैं। बच्चों को युवा प्राप्त वयस्कों के रूप में सबसे अच्छा माना जाता है। बचपन आधारिक रूप से प्रतीक्षा जो है प्रतीक्षा अवधि है। बचपन वृद्धि एवं परिवर्तन की एक अनूठी वृद्धि है। तो इसका सही आंसर होगा बचपन वृद्धि एवं परिवर्तन की एक अनूठी अवधि है। संगठित घर से आने वाला बच्चा सबसे अधिक कठिनाइयों का अनुभव करेगा। सुनिर्मित पाठों में, अभ्यास पुस्तिकाओं में, नियोजित निर्देश में, स्वतंत्र अध्ययन में। तो इसका सही आंसर होगा स्वतंत्र अध्ययन में। चरित्र का विकास होता है इच्छा शक्ति द्वारा, नैतिकता द्वारा, बर्ताव एवं व्यवहार द्वारा, ये सभी। तो इसका सही आंसर है ये सभी, टोटल होगा। शिक्षक का बर्ताव होना चाहिए प्रशासनात्मक, निदेशात्मक, आदर्शवादी, शिक्षाप्रद। तो आदर्शवादी। बालिका शिक्षा को महत्ता देना उचित है, कारण बालिकाएं बालक से अधिक बुद्धिमती हैं। अतीत में बालिकाओं को बुरी तरह से विभेदित किया जाता था। किसी सामाजिक परिवर्तन के नेतृत्व में केवल बालिकाएं समर्थ है, बालिकाएं बालकों से अल्पसंख्यक है। तो इसका सही आंसर होगा किसी सामाजिक परिवर्तन के नेतृत्व में केवल बालिकाएं समर्थ है। यदि कोई विद्यार्थी आपका सम्मान नहीं करता तो आप उसे डांटेंगे, उसकी उपेक्षा करेंगे, परीक्षा में कम अंक देंगे, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही होगा, सही आंसर होगा उसकी उपेक्षा करेंगे।
अगला प्रश्न है, निम्न में से किस स्तर में बच्चे अपनी समकक्षी वर्ग के सक्रिय सदस्य बनते हैं? किशोरावस्था, वयस्कावस्था, प्राक बाल्यावस्था, बाल्यावस्था। तो इसका सही आंसर है किशोरावस्था। एक सामान्य बारह वर्ष उम्र के बच्चे में सबसे अधिक होना संभव है। कुल प्रेरक समन्वय में कठिनाई, समकक्षी के अनुमोदन के लिए बेचैनी, अब और यहाँ में उसकी रुचियों को सीमित करना, वयस्कों को खुश करने के बारे में दुश्चिंतित की अनुभूति। तो इसका सही आंसर होगा समकक्षी के अनुमोदन के लिए बेचैनी। किसी विद्यार्थी की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है उत्तरदायित्व की अनुभूति, आज्ञाकारिता, सहभागिता, ईमानदारी। तो इसका सही आंसर होगा आज्ञाकारिता। बुनियादी स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा देना बेहतर है क्योंकि यह बच्चों में आत्मविश्वास का विकास करेगा, प्राकृतिक वातावरण में बच्चों को सीखने में सहायता करेगा, बौद्धिक विकास में सहायता करेगा, अधिगम को सरल बनाएगा। तो इसका सही आंसर होता है प्राकृतिक वातावरण में बच्चों को सीखने में सहायता करेगा। शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए विद्यार्थियों में व्यावसायिक कुशलता का विकास करना, व्यवहारिक जीवन के लिए विद्यार्थियों को तैयार करना, विद्यार्थियों को परीक्षा के लिए तैयार करना, विद्यार्थियों में सामाजिक जागरूकता का विकास करना। तो इसका सही आंसर होगा व्यवहारिक जीवन के लिए विद्यार्थियों को तैयार करना। खिलौनों की आयु कहा जाता है पूर्व बाल्यावस्था में, शैशवावस्था में, उत्तर बाल्यावस्था में, ये सभी। तो इसका सही आंसर होगा पूर्व बाल्यावस्था को। निम्न में कौन सी पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है? दल समूह में रहने की अवस्था, खेलने की अवस्था, प्रश्न करने की अवस्था, अनुकरण करने की अवस्था। तो इसका सही आंसर होगा खेलने की अवस्था। उत्तर बाल्यावस्था में बालक भौतिक वस्तुओं के किस आवश्यक तत्व में परिवर्तन समझने लगते हैं? द्रव्यमान, द्रव्यमान और संख्या, संख्या, द्रव्यमान, संख्या और क्षेत्र। तो इसका सही आंसर होगा द्रव्यमान और संख्या में।